पाकिस्तानी टीम से बाहर चल रहे तेज गेन बार्ज मुहम्मद इर्फान ने कुछ ऐसा कहा है जो भारतिये फैंस को काफी नाराज कर सकता है उन्होंने दावा किया है कि टीम इंडिया के पूर्व क्रिकेटर और अभी सांसद गौतम गंभीर का वन डे इंटरनाशनल और टी ट्वेंटे इंटरनाशनल करियर उन्होंने खत्म किया है इर्फान ने कहा कि जिस तरह से 2012 में भारत पाकिस्तान की बीच भी सीरीज के दौरान गौतम गंभीर उनका सामना करने को लेकर ऐसा हज रहते थे जिसके उनका सीमी तोवरो की क्रिकेट का करियर ज्यादा दिन तक नहीं चला सीमी तोवरो के सीरीज T20 और वंडे के दौरान साथ फीट एक इंच लंबे इर्फान ने गंभीर को चार बार आउट किया था बायहात का ये बल्ले बाज इसके बाद भारत की तरफ से केवल एक और सीरीज यानि कि इंगलाइन के खिल पाया और फिर उन्हें टीम से बाहर कर दिया गया आपको बता दे कि इर्फान ने कहा जब मैं भारत के खिला खिला तो वो मुझे सहजो कर नहीं खिल पा रहे थे भारत में 2012 की सीरीज में उनमें से कुछ ने मुझे बताया कि वे मेरे लंबे कद्व के कारण मेरी गेंद का सहयनुमा नहीं लगा पाते थे और गेंद की तेजी भी नहीं भाप पा रहे थे इरफान ने दावा किया कि सीरीज में खराप रदर्शन के कारण ही गंबीर का करियर खत्म हो गया नेक्स आन स्पोर्ट से रितिकी रिपोर्ट